नमस्कार दोस्तों, आज 10 मार्च है। 10 मार्च तिब्बत और तिब्बती लोगों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज ही के दिन 10 मार्च उन्नीस सौ उनसठ को चीन के खिलाफ तिब्बत में आंदोलन प्रारंभ हुआ था। वहाँ पर अनगिनत लोगों को मार दिया गया, अनगिनत लोगों को जेल में जबरन ठूस दिया गया, विकास के नाम पर हजारों बुद्ध विहारों को तोड़ दिया गया, मूर्तियों को खंडित कर दिया गया, पर्यावरण को नुकसान पहुंचाया गया। स्वतंत्रता को प्राप्त करने के लिए एक शांतिपूर्ण आंदोलन की आंदोलन की शुरुआत तिब्बत में उन्नीस सौ उनसठ से हुई थी। तब से लेकर हर वर्ष जहाँ भी तिब्बती लोग रहते हैं, 10 मार्च उन्नीस सौ उनसठ के उस दिन को याद करके शांति यात्रा निकालते हैं, अपने आंदोलन को और मजबूत करने की कोशिश करते हैं। हम सभी जानते हैं कि हम जैसा कि आज सभी लोग कहते हैं कि ये पूरा विश्व स्वतंत्र है, लेकिन मेरा अपना मानना है कि जहाँ 60 लाख लोगों पर दमन हो रहा हो, उनको किसी प्रकार की स्वतंत्रता न हो, उनको ना तो धर्म का अभ्यास करने का अवसर हो, ना अपने भाषा को सीखने का अवसर हो, तो वो एक प्रकार से उस पर अंकुश लगा करके रखा हो, तो ऐसे समय में हम एक स्वतंत्र विश्व की कल्पना कैसे कर सकते हैं। जो भोले वाले लोग, जो जो किसी से न किसी से ज़्यादा बैर रखे रखते हैं, हमेशा शांति का संदेश देने वाले लोग, उनके प्रति अन्याय आज के समय में भी उन्नीस सौ उनसठ से लेकर के हो रहा है। तो हम एक स्वतंत्र विश्व की कल्पना अगर करते हैं या हम स्वतंत्र विश्व स्वतंत्र विश्व के लोग हैं, तो शायद हमें सोचने पर मजबूर करता है कि ये बात उचित नहीं लगती है। ये मेरा अपना मानना है। उन्नीस सौ उनसठ में ही तिब्बत के हालात बदलते देखकर परम पावन जी कला, संस्कृति, बौद्ध धर्म की रक्षा करने हेतु, उसका बचाव करने हेतु भारत में पधारे। तब से लेकर आज तक इन चौंसठ वर्षों में बौद्ध धर्म, कला, संस्कृति, पर्यावरण, उस पर बहुत ज़्यादा तिब्बती समाज के, तिब्बती लोगों का योगदान रहा है। सौभाग्यशाली हूँ कि आपके समाज में, तिब्बती समाज में मुझे आने का अवसर मिला, पढ़ने का अवसर मिला, बौद्ध दर्शन को सीखने का अवसर प्राप्त हुआ और बौद्ध दर्शन सीखने के वजह से ही परम पावन जी के चरणों में बैठ कर के उनके साथ उनके वाणी को, उनके ज्ञान को भारतीयों तक पहुंचाने में सफलता प्राप्त हुई। आज भारत के लोग परम पावन जी के प्रति, तिब्बती लोगों के प्रति बहुत ज़्यादा सम्मान भी रखते हैं। आप लोगों के प्रति, आप तिब्बती भाई बहनों के प्रति लगाव भी रखते हैं। हम लोगों को भी अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ते लड़ते सौ वर्ष से अधिक समय लगा और आज़ादी को प्राप्त किया।
आपके पास तो विश्व की धरोहर, सर्वोच्च गुरु, शिक्षक, वैज्ञानिक परम पावन दलाई लामा जी हैं, उनका मार्गदर्शन आपके पास है। तो हिम्मत हारने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। समय आएगा, एक ऐसा समय आएगा, सूरज ऐसा निकलेगा कि जिस दिन स्वतंत्रता प्राप्त होगी, आप लोग खुशी खुशी घर भी जाएंगे। तो ये संघर्ष को जारी रखना है। हम सभी लोग, हम सभी भारतीय लोग भी आप लोगों के साथ हैं, निरंतर साथ हैं। तब से लेकर के, तब से के हज़ारों वर्षों से लेकर के हम लोग साथ हैं। और आप लोग नारा देते हैं कि तिब्बत की आज़ादी भारत की सुरक्षा। मैं सहमत हूँ कि तिब्बत की आज़ादी भारत की सुरक्षा है, वास्तव में है। अगर हम देखें लद्दाख से लेकर तवांग तक, ये आज जो तिब्बत का बॉर्डर है, वहाँ पर हमारे सैनिकों को रहना पड़ता है, बहुत सारे खर्चे होते हैं। तो मुझे ये, ये नका, इस बात को नकारा नहीं जा सकता कि वास्तव में तिब्बत की आज़ादी भारत के लिए सुरक्षा है, लाभदायक है। एक, एक दिन निश्चित आप लोग तिब्बत को ससम्मान वापस होंगे, बहुत अच्छी तरह से आप विदा होंगे। बिल्कुल मत हारिए, हिम्मत नहीं हारनी है, निरंतरता बनाए रखनी है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, बहुत बहुत धन्यवाद। जय तिब्बत।